जीडीपी एंड डेट, और दूसरा टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं ग्रोथ और Inequality. दो टॉपिक हम लेने की कोशिश करते हैं अपने आज के लेक्चर में। हम आज लेक्चर दो पार्ट में करते हैं। पहला पार्ट हम करते हैं इकोनॉमिक्स का, दूसरा पार्ट करते हैं जो अपना पॉलिटी का है, मनी बिल और फाइनेंस बिल है, उसको हम समझने की कोशिश करते हैं। दो पार्ट में आज हम लेक्चर करते हैं। जब पहले शुरू करते हैं GDP, growth rate and debt. हम कल के ही लेक्चर को आगे लेकर चलने की कोशिश करते हैं। हमने जो कल हमने समझने की कोशिश की थी कि जो Growth Rate है और डेट है वह किस तरह से हमारे सामने दिखाई देता है। Growth Rate और डेट, तो GDP, growth rate and debt. तो कॉन्सेप्ट क्या है, what is the concept? मेरे ख्याल से साउंड ठीक है, अगर साउंड में कोई प्रॉब्लम है तो you let me know, I will try to improve the, the sound. अब कल के आप लेक्चर को जरा याद करने की कोशिश करिए। ये फेसबुक पे भी है, यूट्यूब पे है, जहां आप चाहें वहां आप, आप, आप देख सकते हैं। There is no, no issue at all. अब देखिए क्या हम कल बात कर रहे थे कि सारा इशू क्या है, सारे चीजों का एक सोल्यूशन क्या है। अगर GDP and rate of interest, इन दोनों का जो अंतर संबंध है वह इस बात का फैसला करेगा, वह इस बात का फैसला करेगा कि इकोनॉमी सस्टेनेबल है या इकोनॉमी सस्टेनेबल नहीं है। तो इस बात का फैसला कौन करेगा? इस बात का फैसला करेगा कौन करेगा इस बात का, का, का फैसला? Tell me, who will do this? Answer on the chat. कल के लेक्चर का ही पार्ट है, आप लोग इसको लिखिए आंसर में, then I will move forward, क्योंकि आज दो एक कॉन्सेप्ट और हैं जो आपको और ज्यादा बताने की कोशिश करेंगे इसमें। जीडीपी सारा इशू है क्या, कंप्लीट इशू क्या है? कंप्लीट इशू क्या है कि जो एक सस्टेनेबिलिटी है, सवाल क्या बनेगा, डेट सस्टेनेबिलिटी कब होती। कई लोगों ने मैसेज किया कि उनको थोड़ा सा कम क्लियर हुआ है, तो let's say debt sustainability, debt sustainability कब होगी?
सवाल क्या है? Again see the question, debt sustainability कब होगी? अगर हम डेट सस्टेनेबिलिटी की कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करें तो जो हमारे पास रेट ऑफ बोरोइंग है वो अगर कम हो जाए जीडीपी से तो क्या हो गया? डेट सस्टेनेबल होगा। क्लियर हो गया? बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि जो गवर्नमेंट स्पेंड कर रही है, गवर्नमेंट की स्पेंडिंग में अगर रेट ऑफ बोरोइंग जो है यह रेट ऑफ बोरोइंग अगर जीडीपी से कम हो जाए तो डेट सस्टेनेबल हो जाएगा। तो सिंपल सा एक आंसर आपका प्रीलिम्स का आसान सा सवाल आ गया कि डेट सस्टेनेबल कब होगी? ए, बी, रेट, सी, डी। बढ़िया क्वेश्चन, सिंपल सा क्वेश्चन है कि डेट सस्टेनेबिलिटी कब होगी? ए, रेट ऑफ इंटरेस्ट, जो गवर्नमेंट बोरो कर रही है पैसा, उस पैसे को गवर्नमेंट खर्च कर रही है विकास के कामों में, अगर वो रेट ऑफ बोरोइंग जीडीपी से कम है, अगर रेट ऑफ बोरोइंग जीडीपी से कम है तो डेट सस्टेनेबल होगा। ए, बी, अगर रेट ऑफ बोरोइंग जीडीपी से ज्यादा है तब सस्टेनेबल होगा। सी, रेट ऑफ बोरोइंग और जीडीपी इक्वल है तब सस्टेनेबल होगा। और डी, इनमें से कुछ भी नहीं होगा। क्लियर हो गया नहीं हुआ? क्लियर हुआ या नहीं हुआ? जल्दी बोलो, फास्ट फास्ट बोलो। अब हम एक जो डिबेट, अब ये सारा हम पढ़ा क्यों रहे हैं कि हमारा जो इकोनॉमिक सर्वे है इसमें डिबेट हुआ है।
इकोनॉमिक सर्वे में पूरा डिबेट हुआ है डेट सस्टेनेबिलिटी पे, और उस डिबेट में यह सवाल खड़े किए गए हैं। उन सवालों को हम समझने की कोशिश कर रहे हैं, उन सवालों को हम समझने का प्रयास कर रहे हैं। तो जो एक डिबेट हुआ है पब्लिक डेट पर, वह पब्लिक डेट का डिबेट क्या बोलता है कि यह बोलता है कि जो पब्लिक डेट है और ग्रोथ का relationship, public debt and growth, इसका जो रिलेशनशिप है, इसका जो संबंध है, लोक ऋण और विकास का जो एक संबंध है, वृद्धि का जो एक संबंध है, वह संबंध इस बात को सत्यापित करता है कि डेट सस्टेनेबल है या डेट सस्टेनेबल नहीं है। तो इसमें एक कॉन्सेप्ट आता है डेट टू जीडीपी रेशियो। अब ये है क्या? What is debt to GDP ratio? ऋण का और जीडीपी का रेशियो क्या है? तो एक कॉन्सेप्ट क्या आ गया, डेट टू जीडीपी रेशियो। ये है क्या? Ratio between government debt and its GDP. अभी है क्या ये? Ratio between debt and GDP. जो सरकार ने ऋण दिया है और जो सरकार का सकल घरेलू, सरकार का ऋण, ऋण सकल घरेलू उत्पाद के मध्य का आनुपातिक संबंध, के मध्य का आनुपातिक संबंध। द रेशियो जो, जो डेट टू जीडीपी रेशियो है वह क्या है? The ratio between debt and GDP. अब ये कैसे डिटरमाइन होता है, इसको अगर हम फॉर्मूले में देखें तो total debt upon total GDP, इसको हम देखते हैं फॉर्मूले में, इसी को हम लिखते हैं फॉर्मूले में total debt upon total GDP, total debt upon total GDP. अब अगर लो डेट होगा टू जीडीपी रेशियो, ये इंडिकेट करता है जो इकोनॉमी है, जो इकोनॉमी है अपने को पे। अब देखिए क्या है, अगर इसको देखें, अगर यह कम होगा, गणित क्या कहता है कि अगर यह कम होगा तो अर्थव्यवस्था बगैर किसी और ऋण को लिए अपने ऋण को वापस पे कर देगी। इट्स क्लियर? अगर, अगर यह इस संबंध में, इस संबंध में अगर यह कम होगा तो अर्थव्यवस्था बगैर कोई और ऋण लिए हुए अपने ऋण को वापस कर देगी। और अगर अर्थव्यवस्था को इस ऋण को वापस करने के लिए और ऋण लेना पड़ा तो अर्थव्यवस्था एक समस्या में आकर खड़ी हो गई। Just, just sit for the 2 minutes very carefully. तो क्या है, पे बैक करने के लिए आपको अपने ऋण को वापस देने के लिए और ऋण की आवश्यकता है या नहीं है? अगर आपको और ऋण की आवश्यकता पड़ गई, if there is a need to have more debt for the payment of the o-, your old debt, what does it mean? Your economy is under trouble. अब इस बात को इकोनॉमिक सर्वे में काउंटर किया जा रहा है, कह रहे हैं कि नहीं, आप डेट लो, इसको कम करने की जरूरत नहीं है, इसको कम करने की जरूरत नहीं है, इसको कम करने की जरूरत नहीं है, इसको बढ़ाने की जरूरत है।
Got this concept? इसको कम करने की जरूरत नहीं है, इसको आप बढ़ाओ, ठीक, इसको भी बढ़ाओ। अगर इन दोनों के बढ़ने में, अगर डेट और जीडीपी रेशियो, अगर डेट और जीडीपी में डेट बढ़ता है और जीडीपी बढ़ता है, अगर ये कम बढ़ेगा, ये ज्यादा बढ़ेगा, तो अर्थव्यवस्था के लिए एक सकारात्मक बिंदु होगा। मेरे ख्याल से क्लियर हो गया? Hope it's clear. Clear हुआ नहीं हुआ? जल्दी बताइए। किसी को प्रॉब्लम है जस्ट रीड इट केयरफुली। इसको आप धीरे ध्यान से देखने की कोशिश करिए। अब जो अपनी डेट डायनेमिक्स है, जो अपना ऋण का चक्र है, इसके मुख्य पहलू क्या है? इसको इंग्लिश में बोलते हैं मेन ड्राइवर। अपने जो डेट डायनेमिक्स है इसका मुख्य पहलू क्या है, इसके मेन ड्राइवर का पहला क्या आएगा? जो डिफरेंस है इंटरेस्ट रेट जो चार्ज किया गवर्नमेंट रेट में और Growth Rate. पहला क्या है? Difference between rate of interest and growth, ठीक है, जीडीपी, गॉट इट। दूसरा क्या है? Debt to GDP ratio in previous year, debt to GDP ratio in previous year, जो पिछला साल था उसमें डेट टू जीडीपी रेशियो के बीच क्या संबंध था। बड़ा साब-, बड़ा सामान सामान से कॉन्सेप्ट है। Ratio of primary deficit to GDP, ratio of primary deficit. आप पहले इन तीनों को कॉपी में लिखिए, just write down all three in the your, your copy. अब प्राइमरी डेफिसिट है क्या? What is primary deficit?
मैं एक फॉर्मूला लिखता हूं, ये फॉर्मूले को मैं सिंप्लीफाई कर दूंगा, आपको तुरंत क्लियर हो जाएगा। G minus R, G minus R D T minus one, one plus G. G है ग्रोथ, आर है रेट ऑफ इंटरेस्ट और डी टी माइनस वन क्या है? Previous year. D T minus क्या है? Debt to G, D T minus one है debt to GDP ratio in previous year. अब मैं क्लियर करता हूं, डोंट वरी। पहला आसान है, पहला मैं बता चुका हूं, दूसरा बता चुका है कि डेट टू जीडीपी रेशियो क्या है, तीसरा अब ratio of primary deficit to to GDP समझते हैं। प्राइमरी डेफिसिट है क्या? जी माइनस आर डॉट या cross D T minus D T minus one one plus. अब ये क्या है? डी टी माइनस वन क्या है? ये debt to GDP ratio in previous year. तो ये क्या है? ग्रोथ में आपके जीडीपी में और रेट ऑफ इंटरेस्ट में क्या फर्क है, इसको आप मल्टीप्लाई करिए कि जो डेट टू जीडीपी रेशियो है प्रीवियस ईयर में क्या है और नीचे क्या है, वन प्लस जी। क्लियर हुआ ये? किसको क्लियर नहीं हो रहा है? जल्दी बोलिए, किसी को ऐसा क्लियर नहीं हो रहा है? Anyone has any doubt? If no, then I can proceed further. अब प्राइमरी डेफिसिट का मतलब हुआ क्या? What do you mean by primary deficit? जो प्राइमरी डेफिसिट है वो क्या है? वह it will be remain below threshold. अगर, अगर इसको हम समझने की कोशिश करें, जैसे जी और आर डिनोट क्या कर रहा है? Real growth rate and cost, real cost of general government debt. D T minus one क्या, क्या डिनोट कर रहा है? वह डिनोट कर रहा है debt to GDP ratio in the previous year. आप इस साल हो पिछले साल कर रहा है। जब अगर इस इक्वेशन में अगर जी आर से ज्यादा हो गया।
अगर जी आर से ज्यादा हो गया, अगर जी आर से ज्यादा हो गया, अगर जी आर, इसको हम और सिंप्लीफाई कर देते हैं, आप सिर्फ यहीं पे आ जाइए, यहां पर G minus R cross D T minus one. आपको ये लिखना नहीं एग्जाम में, सिर्फ आपको समझना है। आप इसको दे, अगर जी आर से ज्यादा हो गया, अगर जी आर से ज्यादा हो गया तो उसका फर्क क्या हो गया, जल्दी बोलिए। अगर जी आर से ज्यादा हो गया तो जो क्या है, प्राइमरी डेफिसिट पॉजिटिव हो जाएगा, प्राइमरी डेफिसिट धनात्मक हो जाएगा। प्राइमरी डेफिसिट क्या होगा, वह धनात्मक हो जाएगा। जब प्राइमरी डेफिसिट धनात्मक क्या हो गया, जब तक यह primary deficit remains below threshold होगा, डेट रिमेन्स सस्टेनेबल होगा। अगर यह बिलो थ्रेशोल्ड होगा होगा डेट सस्टेनेबल होगा। इसको हम और आसान कर देते हैं कि आपका जो पिछले साल का डेट और जीडीपी रेशियो है उसके अगर ध्यान में रखते हुए हम इस साल के ग्रोथ को और रेट ऑफ इंटरेस्ट को देखें, अगर ये ग्रोथ अपनी जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट से ज्यादा होगी तो जो हमारा प्राइमरी डिफिसिट है पॉजिटिव होगा और उसके कारण क्या होगा, हमारा डेट सस्टेनेबल हो जाएगा। क्लियर नहीं हुआ? क्लियर क्लियर हुआ या नहीं हुआ? तो हम क्या कह सकते हैं, अगर हम इस पूरे कॉन्सेप्ट को समराइज करने की कोशिश करें तो जो हमारा निगेटिव आईआरजीडी है जो हमने कल समझा था, अगर वह रहता है तो गवर्नमेंट की डेट सस्टेनेबल होती है। अगर आईआरजीडी पॉजिटिव होता है तो सस्टेनेबल नहीं होगा।
यह सरकार के लिए कठिन हो जाएगा डेट को सस्टेनेबल करना अगर आईआरजीडी पॉजिटिव होगा। अब लिखिए question, A negative IRGD thus creates an enabling environment for debt sustainability. अब सवाल आ गया आपके एक, इसको आप जब प्री में ले आइए, मेंस में आइए। मैंने कल भी इस सवाल का जिक्र किया था, I have tried to repeat it क्योंकि कई लोगों ने मैसेज किया कि सर बहुत क्लियर नहीं हुआ है। Negative IRD creates enabling environment, negative यही सवाल आएगा। एक ऋणात्मक आईआरजीडी एक ऐसे वातावरण का निर्माण कर देता है कि ऋण जो है वह सस्टेनेबल हो जाता है। Hope it's clear. If not clear tell me. अगर हम इंडिया के संदर्भ में देखें तो अब आते हैं इंडिया के संदर्भ में, आप इसको लिखें कि लास्ट टू डिकेड्स में जीडीपी इंटरेस्ट रेट से ज्यादा रही है। ये भी, ये भी, ये भी आप एग्जाम में आप याद करें। अगर हम इंडिया के संदर्भ में देखें तो लास्ट टू हाफ पिछले 25 सालों में, पिछले 25 सालों में यह सवाल इंटरव्यू में पूछा गया एक व्यक्ति से, सेम सवाल था कि हम जो इतना ऋण देके अपनी इकोनॉमी को आगे ले जा रहे हैं, क्या यह हमारी इकोनॉमी को सस्टेन कर पाएगा या नहीं कर पाएगा? तो अगर उसको वो इस बात को एक्सप्लेन नहीं कर पाया पूरी तरह से, अगर वो बोलता कि पिछले 25 सालों में हमारा जो जीडीपी है गवर्नमेंट के जो कॉस्ट ऑफ बोरोइंग उसे ज्यादा हो रहा है, और उसका उत्तर यही पूरा हो गया होता, कोई सवाल एग्जामिनर आगे नहीं पूछता। इंटरव्यू में कई बार क्या होता है, एग्जामिनर आपको समझ जाता है कि इसका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आगे सवाल नहीं पूछता है फिर। तो अगर ये आपके दिमाग में क्लियर हो जाए तो मेरे ख्याल से आप प्रीलिम्स मेंस कहीं भी उसको आराम से लिख सकते हैं। लेकिन अगर इंटरेस्ट, अगर, मतलब क्या हो गया, अगर interest rate paid by the government is less than the growth.
अगर interest rate paid by government less than growth है तब क्या होगा? तब इसका उल्टा हो जाएगा और सरकार के लिए समस्या उत्पन्न हो जाएगी। विकास क्लियर हो गया? किसी को क्लियर नहीं हुआ बताओ मेरे को। अब जो हमारा ये, अब एक सवाल प्रीलिम्स का करते हैं कि जो आईआरजीडी है इसको कौन डिसाइड करता है? चलिए आंसर करिए, आंसर दिस, बोलिए, बोलिए आंसर करिए, बोलो। ये सवाल गलत हो जाएगा। इस सवाल को अगर आप ध्यान से नहीं करोगे सवाल पक्का गलत हो जाएगा। कोई शब्द और चेंज करें, तो चेंज कर देते हैं, लेट्स हैव मोर कंफ्यूजन। दूसरा इसका आंसर करते हैं। ये सवाल नंबर वन है, ये सवाल नंबर टू है। चलिए आंसर इट, आंसर करें।
कोई कह पा रहा आंसर? यार सब तो पढ़ा दिया, व्हाट्स रिमेन लेफ्ट? सी किस सवाल का है? यूट्यूब पे आंसर कर रहे हैं लेकिन आंसर नहीं हो रहा है। सौरभ सिंह, अंकिता, पूनम, जया, आप लिखो किस सवाल का है। सवाल एक है, सवाल दो है। I am presuming answer given is the सवाल number one. C C C C C C. YouTube में सी की बाहर है और फेसबुक पे एक ही आंसर, फेसबुक में एक ही बाहर है। इसका आंसर सही ये होगा, इसका आंसर सही ये होगा। अब मोस्टली ग्रोथ क्यों है? क्योंकि इंटरेस्ट रेट मोर और लेस फिक्स होता है। आपने एक बार इंटरेस्ट ले लिया तो इंटरेस्ट रेट मेरा मोर और लेस फिक्स हो गया है, ग्रोथ फिक्स नहीं होता है। ग्रोथ तो आप कुछ भी प्राप्त कर सकते हैं, इसलिए मोस्टली, अब इसमें मोस्टली ग्रोथ आएगा। अगर देखिए क्या है ना, अब इस शब्द को आप हटा देते तो बात कुछ और होती। अगर आपने ये शब्द लिखा है तो मोस्टली ग्रोथ आंसर होगा इसका। क्लियर हो गया? तो इस, इन दोनों सवालों का कंक्लूजन क्या रहा है कि जो एक स्ट्रॉन्ग कोरिलेशन है बिटवीन आईआरजीडी और एक सवाल और बनाओ, डेट टू जीडीपी रेशियो, एक स्ट्रॉन्ग कोरिलेशन है IRGD and debt to GDP ratio. एक स्ट्रॉन्ग कोरिलेशन है आईआरजीडी और जो डेट टू जीडीपी रेशियो है, यह अन्य देशों में बहुत ज्यादा यह देखा गया है। मेरे ख्याल से इतना काफी इंटरेस्टिंग पार्ट हो गया है। मेरे ख्याल से आपका एक ही दो इशू और रह गया इसमें, फिर अब देखिए एक सवाल समझने की कोशिश करिए। अगर हम average real interest rate real growth को देखें और फिर हम एनालाइज करने की कोशिश करें हम एडवांस इकोनॉमीज को और इंडिया को, तो हम देखते हैं India as one of the high growth economies. अब एक सवाल फिर मेंस का आ गया, हाई ग्रोथ इकोनॉमीज। इंडिया को हम हाई ग्रोथ इकोनॉमीज कैसे कह सकते हैं? अगर हम एनालाइज करें जो एवरेज रियल इंटरेस्ट रेट है, रियल ग्रोथ रेट है, RIGD, real interest rate, real growth rate, IRGD, इस तीनों को अगर हम एनालाइज करने का प्रयास करें तो what conclusion we can we may draw कि जो 1990 से 2018 के बीच का कार्यकाल है, 1990 से 2018, जो तकरीबन तकरीबन 28 साल का जो समय है, इसको हम देखें तो जो, जो एक भारत का परिदृश्य आता है वह एक इमर्जिंग इकोनॉमी के रूप में आता है, हाई ग्रोथ इकोनॉमी के रूप में आता है। क्लियर? क्यों? एवरेज आईआरजीडी जो आ रहा है वह निगेटिव आ रहा है। तो चूंकि इंडिया का आईआरजीडी मतलब कहते हैं निगेटिव आ रहा है, इसलिए यह एक बहुत इमर्जिंग इकोनॉमी रूप है। अब यह एक ऐसा तथ्य है, आप इसको लिखो, जो बोलते हैं ना चिपकाओ और घुसेड़ो, इसको कहीं ना कहीं इकोनॉमिक्स में लिखना ही लिखना है। इकोनॉमिक्स का जो देखो, जो भी सवाल आपके अर्थव्यवस्था का आएगा वह सवाल इकोनॉमिक्स की बात करेगा। और जब भी अर्थव्यवस्था की बात करेगा, उस अर्थव्यवस्था के बात में, उसके विकास में आप इसको लिखो। 1990 से 2018 के बीच में real interest rate, real growth और आईआरजीडी को हम अगर एनालाइज करते हैं तो भारत एक इमर्जिंग इकोनॉमी के रूप में सामने आता है। उसका कारण क्या है? हमारा आईआरजीडी निगेटिव चल रहा है। It's clear? किसको क्लियर नहीं हुआ? जल्दी बताओ। मेरे ख्याल से काफी काम हो गया है, काफी कुछ हो गया है, इसमें अब ज्यादा इशू रहा नहीं है। एक इशू और हम करने की कोशिश करते हैं, कैसे जो निगेटिव आईआरजीडी है, एक इशू और कर देते हैं, अभी ये मेरे ख्याल से हो जाएगा। निगेटिव आईआरजीडी। अब मैं कहना क्या चाह रहा हूँ कि जो निगेटिव आईआरजीडी है वह कैसे इफेक्ट करता है, कैसे अफेक्ट करता है रिलेशनशिप का debt and growth, debt and growth के संबंध को कैसे इफेक्ट करता, इफेक्ट करता है। अच्छा सवाल है ये, बहुत अच्छा सवाल है कि जो निगेटिव आईआरजीडी है कैसे डेट और ग्रोथ के संबंध को प्रभावित करता है। चलिए हम इसमें एक आर्गुमेंटेटिव बात करने की कोशिश करते हैं कि क्या जो हायर ग्रोथ है यह इस बात की तरफ अपने को ले जाता है कि लोअर, कि जो, जो हायर ग्रोथ है लीड टू लोअर डेट और lower debt causes higher growth, lower debt higher debt, इन दोनों में कौन ग्रोथ ओरिएंटेड है? और और आसान कर देते हैं आपका, कम ऋण और अधिक ऋण, इन दोनों में कौन सा ग्रोथ की तरफ बढ़ता है? बात समझ रही है? क्या हायर ग्रोथ, इसको आप उल्टा भी कर सकते हो, अब इसको हम उल्टा भी कर देते हैं, हायर ग्रोथ लोअर ग्रोथ, दो संबंध समझने की कोशिश करते हैं, कम ऋण अधिक ऋण का ग्रोथ से क्या संबंध है, अधिक ग्रोथ कम ग्रोथ का ऋण से क्या संबंध है। अब इसको हम जरा फ्रेम करते हैं एक पैराग्राफ, एक कहते हैं सेंटेंस फॉर्म में। अब आप सेंटेंस को लिखिए, does higher growth leads to lower debt, higher growth lead to lower debt, clear हो गया? Higher growth lead to lower debt, या अगर higher growth lead to lower debt, या इसका उल्टा होता है। दूसरी बात, अगर हमको हायर ग्रोथ हो रहा है तो या कम डेट के कारण हो रहा है या अधिक डेट का हो रहा है। क्या हायर डेट लोअर ग्रोथ की तरफ लीड कर रहा है। Just try to see very carefully, इस चार्ट को देखने की कोशिश करिए। मैं सिर्फ आप इन दोनों चीजों के हायर डेट, एक ये देखिए higher debt lower growth, higher debt lower growth, तो चीज हो गई। अब इसको हम उल्टा, इसको हम दूसरा करते हैं, lower debt higher growth, higher debt higher growth. Clear? अब लेट्स हैव ऐसा हो क्यों रहा है, अगर इसको हम समझने की कोशिश करें कि इस डेट का अगर हम ऋण लेते हैं तो ऋण से ग्रोथ कैसे प्रभावित होती है। जो आर्गुमेंट एक सपोर्ट करता है, there is an argument supporting higher debt leading to lower growth. अब हम इसको हम देखें, इस आर्गुमेंट को एनालाइज करें, इस आर्गुमेंट को कि जो हायर डेट है वह लोअर डेट, लोअर ग्रोथ की तरफ किस तरह से जा रहा है। यह बोलता है जो higher level of public debt है यह मोर टैक्सेस, ये क्या कर रहा है, यह मोर टैक्सेस को अट्रैक्ट कर रहा है। जो हायर डेट लोअर ग्रोथ है, इस फिनोमिना में जो आर्गुमेंट है, आर्गुमेंट क्या है कि जो हायर डेट है वह लोअर ग्रोथ की तरफ क्यों जा रहा है कि इसमें हायर लेवल ऑफ जो पब्लिक डेट है it is accompanied by more taxes in future, more taxes in future to pay debt. भाई सरकार को अगर ऋण, ऋण पे करना है तो टैक्सी लेगी, अपने आदमियों से तो पैसा लेगी ना, और कहां से लेगी? तो फ्यूचर में मोर टैक्सेस होगा इस पे डेट को पे करने के लिए। ये कॉन्सेप्ट सिंक हो गया। इससे क्या हो गया है होगा, leading to lower life time wealth. ये लीड कहां करेगा, लोअर लाइफ टाइम वेल्थ।
जिसको क्लियर ना होगा जरूर बताना, क्योंकि अगर आप ऐसा लिखोगे बहुत अच्छा इंप्रेशन आपके एग्जाम में आएगा। अब ये क्या करेगा, यह कंजम्पशन और सेविंग को कम कर देगा। यह कंजम्पशन और सेविंग दोनों को, दोनों को कम कर देगा। इससे क्या हो गया, डिमांड कम हो जाएगी। इससे क्या हो गया, इससे डिमांड कम हो जाएगी, और डिमांड कम होने से क्या हो गया, हो गया? बताइए, किसी को अगर दिक्कत हो तो। बताइए मेरे को, किसको क्लियर नहीं हो रहा? अगर क्लियर हो गया हो तो हम इस आर्गुमेंट के दूसरे पार्ट पे चलें। ये सारा आर्गुमेंट एक बात से खत्म हो जाता है, IRGD theory. If I is less than G, sorry rate, R is less than G, अगर आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट, या इसको और अच्छे शब्द बोले कि गवर्नमेंट की जो बोरोइंग कॉस्ट है, गवर्नमेंट की बोरोइंग कॉस्ट जीडीपी से कम है, आईआरजीडी निगेटिव हो गया, इकोनॉमी ग्रोथ कर गई। और पिछले 28 साल से भारत नहीं हो रहा है।
क्लियर हो गया? I think now the crystal clear. I think the next पूरा क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा। बताइए किसको क्लियर नहीं हुआ? कोई ऐसा है जो क्लियर ना हुआ हो? Very good. इंडिया का जो जीडीपी टू डेट रेशियो है वह सिग्निफिकेंटली कम रहा है। मैं उसी के सिग्निफिकेंट इंडिया का जो जीडीपी डेट रेशियो है वह सिग्निफिकेंटली कम रहा है। अगर हम जी ट्वेंटी देश और ओईसीडी कंट्रीज को, ब्रिक्स को देखें तो इंडिया का जो ओवरऑल लेवल है एज परसेंट ऑफ जीडीपी और डेट का है वह लोएस्ट रहा है अमंग द ग्रुप, जो ग्रुप ट्वेंटी जो नेशंस हैं। तो इंडिया का बहुत ज्यादा, बहुत ज-, अ, उसमें कोई, कोई ज-, कोई ज्यादा नहीं रहा है। अब जो गवर्नमेंट, जो गवर्नमेंट का जो सारा, उम, सिस्टम था, गवर्नमेंट इस तरह कार्य किया, उसके देखते हुए अब मेरे देखते हुए कि कहा जा सकता है कि भारत सरकार का जो Growth Rate है वह अच्छा रहा, इसलिए डेट की कोई समस्या नहीं रही। मेरे ख्याल से आज इकोनॉमिक्स यहीं रोक देते हैं। एक आपका हम एक सवाल करने की कोशिश करते हैं, वो सवाल है मनी बिल और फाइनेंस बिल। ये सवाल मैं क्यों करना चाह रहा हूं, दो तीन पिछले बार के प्रीलिम्स पास किए बच्चों ने मेरे को मैसेज किया, वो सब का सब ये सवाल गलत कर चुके हैं। मैं यह फाइनेंस बिल मनी बिल चौथी पांचवी बार पढ़ा रहा हूं, लेकिन पढ़ाना जरूरी इसलिए है कि यह आपसे गलत फिर हो जाएगा। अगर वो प्री पास करने वाले गलत कर गए हैं तो आप बहुत ज्यादा प्रोन हो, क्योंकि फाइनेंस बिल और मनी बिल में इतना ज्यादा थिन लाइन है कि वह थिन लाइन बहुत समस्या उत्पन्न करती है। तो आप लोग पाँच मिनट का का लें break, then I will again start the, uh, finance bill and, and, and money bill. क्योंकि जो दूसरा टॉपिक है Inequality, वो फिर 45-50 मिनट लेगा, आज हो नहीं पाएगा। I am breaking the class and after 10 minutes it is the time is the 6:52. I will meet again the 7:05, 7:05. Take care.